इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह इन इंफेक्शन रो पैदा वाले कवक को बढ़ने से रोकता है। लूले स्क्रीम का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार किया जाना चाहिए। इसे अधिक बार या निर्धारित मात्रा से अधिक मात्रा में इस्तेमाल न कर और केवल साइड इफेक्ट बढ़ा सकता है। त्वचा के संक्रमन आमतोर पर दो से चार सप्ताह के उपयोग के बाद ठीक हो जाते हैं। अगर आपकी स्थिती में कोई सुधार नहीं होता है तो इस बारे में अपने डॉक्टर को बताएं। प्रभाविक शेत्र को साफ औ और इस्तिमाल करने से पहले और बाद में हाथ धोने से दवा के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। अगर आपको एथलीट फुट की बीमारी है तो अपने मोजे या टाइट्स को अच्छी तरह धोएं और अगर संभव हो तो अपने जूते को रोजाना बदलें। इस के साथ अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये बने रहते हैं या इनसे आपको परिशानी हो रही है तो डॉक्टर से संपर्क करें। यदि आप किसी अलजिक रियेक्शन जैसे कि दाने, होंट, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या और मतली के ल इंजेक्शन देखते हैं, तो इमजेंसी सहायता लें। आखों के संपर्क में ना आने दें। आकस्मिक कॉंटेक्ट के मामले में पानी से अपनी आखों को धोलें और तुरंत चिकित सकीय सहायता लें। ऐसी संभावना नहीं है कि मूह हुई या इंजेक्शन से ली जाने अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके पर असर डालेंगी। लेकिन अगर आपने हाल ही में किसी अन्य क्रीम का इस्तिमाल किया है जिसमें स्टेरोइट था या अगर आपको किसी अन्य एंटिफंगल दवा से अलजी हुई थी तो अपने डॉक्टर को यह बात और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद